आज हम जानेंगे momylac milk powder के बारे में। इसको कब दिया जाता है, क्या इसको देना सेफ है, इसके क्या कोई साइड इफेक्ट होता है, इसको कितना देना चाहिए, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। दोस्तों, Momylac powder को आप जब से बेबी होता है तब से पिला सकते हो, क्योंकि ये जीरो टू सिक्स मंथ आता है, जबकि बाकी पाउडर आते हैं वो वन टू सिक्स मंथ आते हैं ज्यादातर। इस पाउडर को देने का मेन कारण यही होता है कि माँ के स्तनों में प्रॉपर दूध नहीं आ पाता है, इसलिए ये जो पाउडर मिल्क है इसको दिया जाता है। लेकिन इसके अलावा ये तब भी दिया जाता है जब महिलाओं में कोई ऐसी मेडिकेशन चल रही हो, कोई ऐसी दवाई चल रही हो जो ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है, तब उस कंडीशन में भी जो बेबी है उसको पाउडर मिल्क दिया जाता है। या फिर कुछ महिलाएं ऐसी होती है जिन्हें काम पे जाना पड़ता है, तो उस कंडीशन में भी बेबी ये बेबी को ये मिल्क पाउडर दिया जाता है, क्योंकि इसे घर पे कोई भी पिला सकता है। तो दोस्तों, क्योंकि ये पाउडर बच्चों को दिया जाता है, इसलिए इसमें बच्चों की ओवरऑल ग्रोथ के लिए जितने भी जरूरी पोषक तत्व होते हैं सभी एक बैलेंस्ड मात्रा में अवेलेबल होते हैं। इसमें जो फिजिकल ग्रोथ है उसके लिए protein, calcium, phosphorus, vitamin D available होता है। और जो ब्रेन डेवलपमेंट है उसके लिए इसमें दोस्तों आयरन, फोलिक एसिड और टोरिन और कोलिन जो है वो अवेलेबल होते हैं। डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए दोस्तों इसमें देखिए ये वे और कैसीन और लैक्टोज अवेलेबल होते हैं। और जो इम्यून सिस्टम होता है उसके डेवलपमेंट के लिए इसमें zinc, selenium, vitamin A, C, D, E ये सब मौजूद होते हैं। तो ये बच्चों की प्रॉपर ग्रोथ के लिए आ, अच्छा रहता है दोस्तों। ऐसा नहीं है कि अगर ये दे रहे हैं तो बच्चे की प्रॉपर ग्रोथ नहीं होगी। अब हम जान लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो दोस्तों, साइड इफेक्ट तो देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन कुछ प्रॉब्लम है जो देखने को मिल सकती है। आ, जैसे कि माँ के दूध में एंटीबॉडीज होती है, जिससे बच्चे जो होते हैं वो कम बीमार पड़ते हैं, लेकिन इसमें एंटीबॉडीज अवेलेबल नहीं होती है, जिससे जो बच्चों हैं वो बीमार होने के चांसेस थोड़े ज्यादा होते हैं। बट ऐसा नहीं है कि बीमार बच्चे पड़ेंगे ही। और जो माँ का दूध होता है वो आसानी से पच जाता है, जबकि जो पाउडर्ड मिल्क होता है उसको पचाना थोड़ा मुश्किल होता है, जिसकी वजह से कब्ज और गैस की परेशानी हो सकती है। तो दोस्तों, अब हम जान लेते हैं इसको कितनी मात्रा में दिया जाता है, कितना ये पाउडर कितने पानी में मिलाना होता है, कैसे दिया जाता है। तो दोस्तों, उसके लिए साथ में ये एक कागज़ के बॉक्स में ये इसमें चम्मच और ग्लास आते हैं, जिसके हिसाब से आपको ये देना होता है। मैं आपको बता देता हूँ अभी, जो ये पानी का ग्लास है, ये लगभग 30 ml का होता है। इसमें आपको ये पूरी स्पून भरकर मिलानी होती है। जितना आप बच्चा पिए, उस हिसाब से आप इसको चेक कर लीजिए कि बच्चा एक ग्लास ये 30 ml पीता है 60 ml पीता है, क्योंकि आप भी जानते हो बच्चों को बार बार ये देना पड़ता है। तो उस हिसाब से आप चेक कर लीजिए एक बार, एक दो बार ट्राई करके कि बच्चे का पेट कितने बार में भर जाता है। Thank you दोस्तों, होप आपको समझ में आ गया होगा। आपका कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो।